Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इंडियन पॉलिटी का लुसेंट का पार्ट टू देखेंगे, जिसमें टोटल सत्तर प्रश्न है। ठीक है, टॉपिक है फ्रेंड्स आपका संविधान सभा। देखिए, कोई भी परीक्षा, प्रतियोगिता परीक्षा, उसमें संविधान सभा से संबंधित एक या दो प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो जो संविधान सभा से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं सभी इसमें है फ्रेंड्स, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो देखिए, अभी ज्योग्राफी और आपका इंडियन पॉलिटी दो मैं अभी लुसेंट का करवा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो ये आपका पॉलिटी, पॉलिटी का, इंडियन पॉलिटी का दूसरा वीडियो है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फ्रेंड्स। रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे। आज का पहला सवाल आप लोग देख देखिए फ्रेंड्स कि उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में <clears throat> निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, एक तरह से आपका कहावत हो गया फ्रेंड्स। किसने कहा था कि भारतीय संविधान भारतीयों के इच्छा अनुसार होगा? कब कहा था? तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। तो ये महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर दो देखें कि उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए। ठीक है, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में ही आपको किसने मांग किया था ब्रिटिश सरकार से कि भारतीय संविधान के लिए संविधान सभा का गठन किया जाता है? ये किया था आपका मोतीलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तीन नंबर सवाल को देखिए, तीन नंबर सवाल है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तीन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा एम एन राय के द्वारा किया गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर चार को देखिए, सवाल नंबर चार आपका फ्रेंड्स कि संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो किसने किया था? चार का करेक्ट आंसर जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। संविधान सभा को मूर्त रूप प्रदान किसने किया? जवाहरलाल नेहरू ने। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखिए। पाँच नंबर सवाल आपका है कि कांग्रेस ने किस वर्ष कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया? कांग्रेस ने। पाँच का correct answer option number C होगा। कब किया था? तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में किया था। सवाल नंबर छः को देखें कि उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? छह का correct answer option number B हुआ जवाहरलाल नेहरू। सात नंबर सवाल को देखिए कि वर्ष उन्नीस सौ बयालीस में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? सात का correct answer option number Cripps योजना हो जाएगा। आठ नंबर सवाल को देखें, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? देखिए, संविधान सभा का गठन का मांग सर्वप्रथम कब किया गया था? तो अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में ही किया गया था। तो किसके द्वारा? आठ का होगा बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था। चलिए सवाल नंबर नौ को देखिए। सवाल नंबर नौ आपके सामने है फ्रेंड्स कि भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। या तो मतलब किसके सिफारिश पर आपका भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो फिर इस तरह से कि भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था। नौ का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। दस नंबर सवाल को देखिए, दस नंबर सवाल आपका भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई, ठीक है। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वही क्वेश्चन को उलट करके पूछा गया। तो भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की, तो कैबिनेट मिशन योजना। दस का correct answer option number D हो जाएगा। देखिए इसमें हर एक क्वेश्चन है जो किसी न किसी में पूछा हुआ है, देखिए एसएससी में पूछा हुआ है, आरआरबी में पूछा हुआ है, इसलिए सभी को आप लोग जरूर याद रखिएगा। ग्यारह नंबर सवाल आपको देखें कि सन उन्नीस सौ छत्तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहाँ पर हुए अधिवेशन में रखी गई। ग्यारह का correct answer option number C Faizpur में, ठीक है। सवाल नंबर बारह को देखिए कि कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार बारह का करेक्ट आंसर होगा तीन सौ नवासी सदस्य होने थे। तेरह नंबर सवाल को देखिए, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ था। तेरह नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी, यानी ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बानवे प्रतिनिधि के, देसी रियासतों के तिरानवे प्रतिनिधि के, मुख्य कमिश्नर क्षेत्रों के चार प्रतिनिधि के। तेरह का correct answer option number D हो जाएगा। चौदह नंबर सवाल को देखिए कि संविधान में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे, ये सवाल पूछा जाता है। तो कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे, तो आपका दो सौ आठ प्रतिनिधि आए थे। पंद्रह नंबर सवाल को देखिए कि पुनर्गठन के फलस्वरूप उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी। पंद्रह का करेक्ट आंसर होगा दो सौ निन्यानवे रह गई थी। सोलह संविधान सभा पुनर्गठित में देसी रियासतों के रिया, रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे, ये भी सवाल पूछा जाता है बार बार। संविधान सभा में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे, तो सोलह का correct answer option number B होगा सत्तर थे, ठीक है, बी। सत्रह नंबर सवाल, पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे, तो सत्रह का जो राइट आंसर होगा दो सौ उनतीस। चलिए सवाल नंबर अठारह को देखिए फ्रेंड्स, सवाल नंबर अठारह आपका है कि कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था। अठारह का करेक्ट आंसर बी होगा दस लाख व्यक्ति, ठीक है। ग्यारह उन्नीस नंबर सवाल को देखें, संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया। संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था, उन्नीस का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स प्रांतों के विधानसभाओं ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर बीस देखिए, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था, ये भी बहुत अच्छा सवाल है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ का था फिर प्रतिनिधित्व था, किस प्रांत का, बीस का हो जाएगा आपका फ्रेंड्स संयुक्त प्रांत correct answer option number D होगा, संयुक्त प्रांत का सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि था। इक्कीस नंबर सवाल को देखिए, संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो कहाँ का भाग नहीं लिया था, ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। तो हैदराबाद का जो भाग नहीं लिया था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। बाईस नंबर, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, कहाँ से हुआ था फ्रेंड्स? बाईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिम बंगाल से हुआ था। चलिए सवाल नंबर तेईस को देखिए। सवाल नंबर तेईस है, मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया? मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किया था, तो उसका रीजन क्या था, कारण क्या था? तो तेईस नंबर सवाल का correct answer option number C होगा कि मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था। ठीक है, समझ गए होंगे फ्रेंड्स क्यों बहिष्कार किया था। तो मुस्लिम लीग क्या चाहता था कि उसके लिए एक अलग संविधान सभा का गठन हो। तो ऑप्शन नंबर सी तेईस का करेक्ट आंसर होगा। चौबीस नंबर सवाल को देखें कि संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ? चौबीस का, तो चौबीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ था, तो वर्गीय मताधिकार के आधार पर हुआ था। चौबीस का डी होगा। पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे, तो कैसे प्रतिनिधि थे? पच्चीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित प्रतिनिधि थे। छब्बीस नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान सभा भारतीय संविधान निर्मात्री सभा, छब्बीस का करेक्ट आंसर होगा बी, प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा परोक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी। याद रखिए भारतीय संविधान निर्मात्री सभा है जो किसके द्वारा, तो प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा परोक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी। सवाल नंबर सत्ताईस को देखिए, इस भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो भारतीय संविधान को किसने बनाया? सत्ताईस का हो जाएगा आपका संविधान सभा नहीं बनाया, क्योंकि फिर संविधान सभा का गठन ही किया गया था भारतीय संविधान के निर्माण के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अट्ठाईस नंबर, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ था? अट्ठाईस का करेक्ट आंसर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इसका चुनाव संपन्न हुआ था। देखिए एक क्वेश्चन बार बार आपको देखने को मिलता है कि भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई, तो उनतीस नंबर सवाल, या तो प्रथम बैठक कब हुई ये भी पूछा जाता है। तो भारतीय संविधान सभा की स्थापना या प्रथम बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुई थी, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका आ, राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर तीस को देखिए कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो तीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था दिल्ली में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूज होता है मुंबई और दिल्ली में, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखिएगा संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था वो आपका दिल्ली में हुआ था। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, ठीक है, ये भी सवाल बार बार पूछा जाता है। तो संविधान सभा का गठन कब हुआ? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में हुआ। तो संविधान सभा का जो उद्घाटन अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो आपका डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ था? तो पहला सत्र कब हुआ था? तो बत्तीस का correct answer option number C नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। वही क्वेश्चन है संविधान आपका जो ये वाला कि भारतीय संविधान स्थापना कब हुई फ्रेंड्स, और उसी को घुमा कर को इस तरह से पूछा जाता है। संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ? तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो जो इसके जिसकी अध्यक्षता में अधिवेशन हुआ था वही थे फ्रेंड्स। तैंतीस का correct answer doctor Sachchidanand Sinha. याद रखिएगा जो संविधान सभा के प्रथम बैठक हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, तो इसके जो मतलब किसकी अध्यक्षता में हुआ था तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के हुआ था और उन्हीं को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा तैंतीस का। चौंतीस नंबर सवाल, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन होगा? अस्थायी अध्यक्ष तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा होगा, लेकिन अस्थायी कहेगा, ठीक है, परमानेंट कहेगा तो चौंतीस का हो जाएगा आपका क्या, चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C, doctor Rajendra Prasad को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, पैंतीस नंबर सवाल आपका है कि ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? चलिए वही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उलट फिलट करके पूछा जा रहा है। तो पैंतीस का क्या हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। देखिए संविधान सभा का प्रथम बैठक हुआ नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को और द्वितीय बैठक हुआ था ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। इसी सभा में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। छत्तीस नंबर सवाल को देखिए, छत्तीस नंबर सवाल आपका है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ये बहुत बार पूछा जाता है, देखिए एस में भी पूछा गया दो हज़ार सोलह में। तो चलिए गेस करिए छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। छत्तीस का हो जाएगा फिर संवैधानिक सलाहकार तो वी एन राव, ठीक है, यानी वेनेगल नरसिंह राव, कहीं पे शॉर्ट में रह, लिखा रहेगा फ्रेंड्स वी एन राव, तो इनका पूरा नाम भी जान ले, वेनेगल नरसिंह राव सलाहकार थे। सैंतीस नंबर संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सैंतीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर यही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देखिए घुमा फिरा के पूछा जा रहा है आपका। चलिए याद रखिएगा अस्थायी कहेगा तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा होगा, लेकिन अस्थायी परमानेंट कहेगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होगा। अड़तीस, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? अड़तीस का correct answer option number C H A Beg, ये संविधान सभा के सदस्य नहीं था। बाकी के एम मुंशी, एन गोपालचारी अयंगर और टी टी कृष्णा कृष्ण कृष्णमाचार्य ये सभी थे। उनचालीस नंबर सवाल को देखिए कि संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थी? ये भी पूछा जाता है, देखिए एक सेट में अक्सर देखने को मिलता है। तो कितनी टोटल की थी फ्रेंड्स? तो उनचालीस नंबर सवाल का right answer option number C होगा, तेरह समितियां। चालीस नंबर सवाल को देखिए, संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? ठीक है फ्रेंड्स, तो चालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति की गई थी। और उसी से संबंधित अगला सवाल है कि भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका गठन कब हुआ था प्रारूप समिति? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और इसके अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। Option number C correct answer होगा। बयालीस नंबर सवाल को देखिए, संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? बयालीस का करेक्ट आंसर टोटल कितना था फिर सात था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
ठीक है, प्रारूपण समिति के अध्यक्ष नहीं थे। तैंतालीस का correct answer option number D होगा। चौवालीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो चौवालीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जवाहरलाल नेहरू जो प्रारूप समिति का सदस्य नहीं थे, बाकी ये सभी थे। अगला सवाल को देखिए, पैंतालीस नंबर सवाल, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, पैंतालीस का तो जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। अगला सवाल को देखिए, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए? तो संविधान सभा में जो भी निर्णय लिए गए थे वो सभी सहमति और समायोजन के हिसाब से लिए गए थे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल सैंतालीस नंबर सवाल, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है फ्रेंड्स, उद्देश्य प्रस्ताव किसने आ, किया था? तो इसका होगा जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए सब याद करते चल गया फ्रेंड्स, अभी हमने देखा था आपको प्रारूप समिति के अध्यक्ष किसे बनाया गया था, फिर आपका जो 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था उसका अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था, फिर उसका अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था। तो सभी का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, इससे एक प्रश्न पूछा जाता है। तो अभी कह रहा है भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो अड़तालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स पंडित जवाहरलाल नेहरू। उनचास नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान को अपनाया गया किसके द्वारा? उनचास का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया। पचास नंबर, भारत को भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित कब किया गया था? पचास नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को पारित किया गया था। सवाल नंबर इक्यावन को देखिए, संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्र ध्वज संबंधित तदर्थ समिति के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, तो राष्ट्र ध्वज संबंधित तदर्थ समिति के अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो इक्यावन का होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। चलिए सवाल नंबर अब बावन को देखें। सवाल नंबर बावन आपका है फ्रेंड्स, सवाल नंबर बावन आपका है कि राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण कब किया गया था? बावन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। तिरपन नंबर सवाल को देखिए, तिरपन नंबर सवाल है, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया, कब अंगीकार किया था? पचपन नंबर सवाल इंपॉर्टेंट सवाल है, सॉरी तिरपन नंबर सवाल देखिए, तिरपन का करेक्ट आंसर बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। ये सवाल देखिए पूछा हुआ है एसएससी में, क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार कब किया, अपनाया कब अपनाया? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। चौवन नंबर सवाल देखिए, संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया था? ये भी सवाल पूछा जाता है बार बार। चौवन का करेक्ट आंसर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित कर किया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। अगला सवाल, संविधान सभा से अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो आपका पचपन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को मिली थी। और आपका क्या करा संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो 24 जनवरी 1950 को मिली थी, ठीक है। संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली थी? तो आपका चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। अगला सवाल है कि संविधान सभा के कितने उपस्थिति सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? छप्पन का जो correct answer option number B होगा, दो सौ सतासी सदस्यों ने। संतावन नंबर सवाल को देखिए कि संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी, ठीक है। ये जब संविधान सभा संविधान को पारित कर दिया गया कर दिया था तो उसमें कितने अनुच्छेद और कितने अनुसूचियां थी? तो संतावन का correct answer option number C होगा, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और टोटल कितना, आठ अनुसूचियां, ठीक है फ्रेंड्स। अभी तो अनुच्छेद भी बढ़ गया, अनुसूची भी बढ़ गया, सभी को पता है। चलिए अंठावन नंबर सवाल, तो ये याद रखिएगा कि शुरू बार जब हुआ था फ्रेंड्स तो उसमें तीन सौ पंचावन पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियाँ थी। अंठावन नंबर सवाल को देखिए, संपूर्ण भारत संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? चलिए ठीक है, यानी कि संविधान को निर्माण करने में कितना समय लगा तो सभी को पता होगा फ्रेंड्स, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा था, ऑप्शन नंबर बी। उनसठ नंबर सवाल, किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? उनसठ नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को। किस दिन संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। साठ नंबर सवाल को देखिए, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया उसके सदस्य कौन था? अभी हमने क्या देखा फ्रेंड्स आपका कि किस दिन संविधान सभा का अंतर्गत संसद के रूप में आविर्भाव हुआ, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका बताया क्या अभी उनसठ का ऑप्शन नंबर सी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। इसको इस तरह से पूछा जाता है कि भारतीय संविधान है जो कब लागू किया गया, उसी क्वेश्चन को कहा किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ। तो इसमें देखिए कंफ्यूज होने का जरूरत नहीं है। अगर पूछे भारतीय संविधान लागू कब हुआ तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। यही कारण कि छब्बीस जनवरी को प्रत्येक दिन हम लोग क्या बनाते हैं, गणतंत्र दिवस के रूप में बनाते हैं, ठीक है, आपका रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। अगला सवाल आपका है कि जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? तो साठ नंबर सवाल का correct answer option number C हुआ, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा नमित। चलिए इकसठ नंबर सवाल को देखिए कि भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो इकसठ नंबर सवाल का हो जाएगा फिर स्वराज पार्टी ने उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में किए थे, ठीक है, स्वराज पार्टी उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में प्रस्तुत किए थे। इकसठ का ए हो गया। बासठ नंबर सवाल को देखिए कि भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी। बासठ का राइट आंसर होगा friends option number D, doctor Sachchidanand Sinha. देखिए क्वेश्चन को घुमा फिरा के पड़ता है कि भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन प्रथम दिन का जो अधिवेशन हुआ था कितना हुआ था, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में, तो उसकी अध्यक्षता किसे कौन किए थे? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, और इन्हीं को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। दूसरा बैठक कब हुआ था फ्रेंड्स भारतीय संविधान सभा का? तो 11 दिसंबर 1946 में, जिसमें आपका अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। तो क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, किसी तरह से घुमा करके पूछा जा सकता है। देखिए कैसे पूछा है इसमें कि भारतीय संविधान सभा ने प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की है? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। चलिए तिरसठ नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से संविधान सभा के गठन के बारे में सही है? तो सही कौन है वही डायरेक्ट हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी, सामूहिक सहभागिता का भाव उत्पन्न करने के लिए जनता से सुझाव मांगे, ठीक है, सुझाव मांगे गए थे। एक मिनट फ्रेंड्स, इसमें देखिए कूट में देना है, ठीक है, इसमें कूट देना है, तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें डी दे रहा है ना। एक मिनट, इसमें थोड़ा सा तिरसठ नंबर सवाल था, तिरसठ नंबर सवाल का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि एक और चार है। तो संविधान सभा के सदस्यों का चयन 1946 के प्रांतीय चुनाव के आधार पर किया गया था, ये भी सही है। और चौथा नंबर की सामूहिक सहभागिता का भाव उत्पन्न करने के लिए जनता में सुझाव मांगे गए थे, यानी कि एक और चार कथन है जो सत्य है, बाकी आपका दो तीन गलत है। चलिए चौंसठ नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? तो चौंसठ नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई थी, ये बिल्कुल सही है। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, पैंसठ नंबर सवाल है कि भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? चलिए सभी को पता होगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को माना जाता है, ठीक है, इन्हीं को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। चलिए अगला सवाल है फ्रेंड्स छियासठ नंबर कि संविधान पांडुलेखन समिति का निम्नलिखित में से कौन सदस्य नहीं था? पांडुलेखन का कौन सदस्य नहीं था? छियासठ नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Jawahar Nehru, Lal Nehru इनके पांडुलेखन के नहीं थे, बाकी के एम मुंशी, मोहम्मद सदाल सादुल्लाह और ए के अय्यर ये सभी थे। सड़सठ नंबर सवाल को देखिए कि भारत का संविधान लागू हुआ था, वही क्वेश्चन आ गया फिर फ्रेंड्स, कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 ए हो जाएगा। अड़सठ नंबर सवाल को देखें कि संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया था क्योंकि, चलिए क्यों किया गया था फ्रेंड्स, तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, सबको पता है, क्योंकि friends Congress, option number A सही होगा, क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को, इस तिथि यानी कितना, 26 जनवरी 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांग्रेस ने पहली बार कब है जो स्वतंत्रता दिवस मना लिया था, तो 26 जनवरी 1930 में मना लिया था। और यही कारण है कि 26 जनवरी का दिन चुना गया फ्रेंड्स संविधान लागू करने के लिए। तो देखिए यही पूछा है कि संविधान को 26 जनवरी के लागू करने का निर्णय क्यों किया गया था, क्योंकि कांग्रेस ने इसी तिथि को यानी 26 जनवरी 1930 ईस्वी में ही स्वतंत्रता दिवस रुपया स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। चलिए सवाल नंबर उनहत्तर को देखें फ्रेंड्स कि भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? संविधान सभा में महिला सदस्य भी थी तो कितनी थी? तो इसका राइट आंसर होगा पंद्रह थी, ठीक है, कितना? पंद्रह, याद रखिएगा। इस वीडियो का लास्ट सवाल को देखते हैं, इनमें से किसने संविधान सभा में यह कहा था कि 26 जनवरी 1950 को भारत अंतर्विरोधी के जीवन काल में प्रविष्ट हो रहा है?
सत्तर का हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ऐसा कहा था। तो सत्तर प्रश्न था फ्रेंड्स आपका किससे था, तो ये आपका टॉपिक था संविधान सभा से, ठीक है। अब देखिए अगला जो टॉपिक रहेगा फ्रेंड्स संविधान की प्रस्तावना से। तो देखिए टॉपिक बाय टॉपिक मैं सभी भूगोल का भी फ्रेंड्स और पॉलिटी का करवा रहा हूँ लुसेंट का। तो अभी देखिए लॉकडाउन भी चल रहा है फ्रेंड्स और अभी एग्जाम का डेट भी बढ़ गया है, तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स देखिए बीच बीच में मैं आपका प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो ये लुसेंट को एक बार जरूर देखिएगा, इसमें से बहुत सारे प्रश्न आप लोग को पता होगा, मुझे मालूम है फ्रेंड्स, लेकिन इसका रिवीजन करते रहिएगा तो क्या आपका तैयारी अच्छी रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।